तो क्या बता रहे थे हम यहाँ पर एक तो लो ग्रेड कॉपर इसका मतलब होता है इसमें पर्सेंटेज ऑफ पर काफी कम होता है पर्सेंटेज आफ पर क्या रहेगा काफी कम और इक आपका होता हाई ग्रेड कोपर आइस जूपर लिखा हुआ है इसका मतलब उसमें जो है पर्सेंटेज ऑफ कॉपर जो रहेगा वह ज्यादा बात समझ में आहां यह आपका हो गया जो भी पार्ट था तीन के बारे में क्यों पढ़ेंगे एनने एलेट्रो मेटलड़्री फाइरो हाइड्रो जानि सबसे पहले इलेक्रिशिटी उसके बाद क्या करेंगे और उसके बाद हाइट्रो पानी का इस्तमाल करतें अब हम लोग आ तहीं इसमें process in metallurgy क्या क्या मोग देवरे heading process in your process in metallurgy मैं जो process होता है उसके बारे में जा देंगे सबसे पहले जो होता है के सबसे पहले जो होता उसको crushing कहते हैं ग्रसिंग कर सिंग एंड ग्राइंडिंग एक नग्राइंड ग्राइंड इंग जिसको पल्वेराइजेशन भी कहा जाता है ह něसको कि अखा जात कप्रसिंग की अंदर निकायत बड़ा बड़ा मिलेगा न पंसको तुकले को कुए करना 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 पुले उसको यह बना देना पाउडर उसका बना देना बेसिकली यह होता है वो क्या कहला था कंसेंट्रेशन ऑफ और यानि थोड़ा सा इसको प्यूरिफाइब करना एक तरह से जाट छूट के थोड़ा ता जो है पाउडर फॉर्म में ज्यादा से ज्यादा मिल रहा है इसको कहेंग लिकीड कंसीं ज्यादा में गलता धाए तो मतलब और समझों मतलब करने का मतलब क्या होगा मतलब ज्यादा ज्यादा Reverse उसमें ज्यादा Oxide यानि कि Oxide और जो है उसको फिर्प कर देंगे Oxide में और मिल गिया उसके बाद करेंगे ऑकशाइड में हाला कि और भी कंवर्ट कर सकते हैं हैलाइड में और भी लेकिन Okside में भी इसलिए कनवर्ट करते हैं क्योंकि जो क्या बोले मुनाफे का खेल नहीं भी कोई particular का इस्तेमाल हो रहा है इसका मतलब उसका सीधा संपर्क जो है वह मुनाफिज से ही होगा ऑकसाइड में इस लिए हम लोग करते हैं कि उसका जो डिलजी होता है इसका यहोगे आपका थ्री पोर्थ में हम लोग चले जाएंगे reduction of oxide reduction of oxide to metal metal oxide से metal में convert कर लेंगे reduce करके और पांच वा क्या करेंगे refining refining या फिर purify refining of metal लास्ट में इसको क्या कर देंगे refining यह पांच तरीके से process है किसमे कि हमना करते है How methodology करते हैं कई कोई ज़रूरी नहीं है कि यह पांचों का पांचों सब में लगे सकता है किसी में ही तो कई कोई जरूरी नहीं है कि सब में यही पैंच वह चलता चला आएगा इस इसदेट class अब सबसे पहला हम हम लोग देख रहे हैं क्रसिंग एंड ग्राइंडिंग अलागी बता दिये हैं इसको बहुत ज्यादा इसमें लिखवाने का तो नहीं है कि पूरा का पूरा कहानी यह लिखवाने लग जाए तो फिर पता चलेगा कि क्या कि दो फिक चालागी इसमें ध्रिकत वह ठाळीन है क्यालिख क्रसिंग एंड ग्रैंडिंग कली एंड ग्रैंडिंग जीसको हम लोगनी अछी जेशनил फीलीद संट एक प्लवेर आई इस चेक है तो बिसीकली इस में क्या है कि और सौप्टेंड फ्रॉम आर्थ और सौप्टेंड अप्टेंड फ्रॉम फ्रॉम आर्थ okay earth crust okay earth crust is converted converted to crust is converted into powder powdered form from period of treatment okay क्या किया हम लोग कि और जो अर्थ क्रश्च लाएं उसको कनवर्ट करती है पॉडर्ड फॉम में ट्रीट करके क्रस्ट करके ठीक है उसी को हम लोगों क्या बोलते हैं क्रसिंग ग्राइंडिंग फॉल्वराइजेशन इस देट क्लियर सकेंड जो दूसरा था कंसेंट्रेशन ऑफ और क्या है कि सिंपल सा है अनवांटेड जो भी रहेगा मतलब की अच्छा कंसेंट्रेशन ऑफ और के कहने का मतलब क्या हो गया है क्या है तो इंक्रीश न उसको चाट करके निकालेंगे जैसे बाहर निकल जाएगा गृस्य। बाहर निकल जाएगा नाज बैसेंट्रेशन पैसेंड मतलब यही हो गयाना कि हम क्या बोले था इंक्रीश का मतलब मद्रेशन क्या-ल्याई acronym इंक्रीज दा कंसेंट्रेशन और तो बेसिकली कंसेंट्रेशन और न बढ़ा करके हम लोग करेंगे क्या इंप्यूरिटी को हटाते हैं तो यह ज्यादा लगने लगेगा और जो इंप्यूरिटी हटा उसको डैट इस ठीक है ऐसा लिखते हैं अन्वांटेड जो माटेरियल है उसको हटाना ठीक है ब्रैकेट में लिख देते हैं तुरी मूव अन्वांटेड अन्वांटेड माटेरियल ठीक है डैट इस यह इसको बोलेंगे मैट्रेक्स मैट्रिक्स या फिर गैंग यह व्यादा रहा है तो यह हो गया कंसेंट्रेशन ओफ और अब यह जो है आगे का जो प्रोसेस है निकाल दियें अब क्या होगा कनवर्जन ओफ और इंटू ऑक्साइड फिसिकली कंसेंट्रेशन ओफ और तो हम लोग कर लिए ठीक है अब इसमें भी दो तरीके से आ लेकिन पूरा यह इसा नहीं हो सकता है कि पूरा पूरा इंट्री यहां से हड़िया थोड़ा बहुत जो इंट्री है वह जो है यहां से हटता है बाकि लास्ट लास्ट तक में अपने को जो लास्ट प्रोसेस रिफाइनिंग उसमें जा करके फाइनली जो है इसका गायब होता है यहां दिखते हुगा भाई इसको हाटना चाहिए कि अधिश्ट करना जबाच के लिए अधिकार का कि अधिश्ट करें तो अब जो है इसका दो मैथड होता है एक को कहते हैं और एक को कहते हैं कैमिकल मैथड वैसा मैथड जिसमें किसी केमिकल का जनरल इस्तेवाल नहीं होता है चाहे बनाते हैं तो पर और नीं उसके बाद क्या आजागा 10 बात समझ में आए तो सबसे पहला जो हम लोग देख रहे हैं ने की में तो जये कई हो Or我要 थे तक क्या करा जाएगा het केइमिकल नाम से यह इसमझता है सबसे पहला कर रहे है वह क्या रहेगा आप नियुमित ये जो भी डेखेंगे सबसे पहला जो देखेंगे वह रहेगा तो रहेगा आपना ग्रावेटी सेपरेशन मेथड़ है ग्रावेटी सेपरेशन मेथड़ है इसमें बेसिकली क्या होता है का प्रिंसिपल क्या है तो में डेंसिटी ऑफ और और डियाने की और जो है इसका दिंसिटी और तो इस प्रोपर्टीत काम करता एक फिल से काम कर लेगा डिंसिपल इन इस तो density of ore of ore and gank इस पर काम करता है अब जैसे हम एक्जाम्पल के तौर पर समझें इस पर एक्जाम्पल के तौर पर क्या समझेंगे जैसे यह आपका होगया है और दूसरा जो लिए हम सिलीपॉरिटी यह आई-ए-एम्प इंपॉर्टेंट नहीं है और यह क्या रहेगा लाइट वेट है बात समझ में आया अब क्या करेंगे हम लोग ठेक है अब क्या करेंगे अब देखेंगे और में क्या है और यह कौन है इसमें क्या है इंप्यूरिटी तो बेसिकली होता क्या है क्या होगा यह यहां पर तो यह जो है यह हम माल लेते हैं एक कंटेनर टाइप का बना रहे हैं यह आप कि यह चिंबर है तो और यहां से क्या रहेगा तो यह अज़िए अज़िकली होगा क्या कि उपर से उपर मतलब इसमें मिला हुआ क्या रहेगा सपोस्थ हम यह डॉटेड डॉटेड जो है यह उपर में और यह जो व्यट वाला जो ही जो एवी पार्ाटिकलरह हैगा वह आपका क्या रहेगा और औ्र पार्टिकल क्या थिक्विए बहुत क्या है कि यहां से दे जाएगा यहां से एंटर किया जाएगा पूर्स में एक फॉर्टर आई प्रेशर से इक आई प्रेशर कि यहां ने हम लोग एच्टूओब ठीक है ईटूलिक सिस्टम यहीं तो बोला था hydraulic washing इसी को कहते हैं क्षषप छिंदे न登録 washing यह नहीं यह चीज रहा निकेरा पुरा पुरा-ख सर्म opा इसा था शे सी लेंगे आगए डील को दो झ्रम आटा है इसलें से यह कीज़ की च готов जो और पूरा पूर Leonardo एद गैंग कर लेंगे जनरली यूज्ट पर ऑक्साइड एंड कार्बोनेट यह है ये जो चीज है वो किसके लिए इस्तिमाल होगा जैनरली एक पार ऑखसाइड एंड कार्बोनेट एक इंड कार्बोनेट एक बिकास कि यह वाला आपका वाइट वाला यह क्या ओर पार्टिकल इसमें इसमें आजाता है विल्फी टेवल करके बहुत ज्यादा तो इंपॉर्टेंट नहीं है लेकिन भी बता देते हैं विल्फी टेबल यह ऐसा ऐसा टाइप कर रहेगा और यहां पे इस तरीके के बने हुए तरीके से अब इसमें क्या रहेगा बेसे कली यहीं आपका जो भी प्लस इंपुरिटी इस प्लस इंपुरिटी और प्लस लिए प्रेक्ट क्या है इसमें भाई और प्लस इंप्यूरिटी ओर प्लस इंप्यूरिटी ठीक है और यह रॉकिंग मोसन मतलब घिलता डूलता रहा है आप समझना रॉकिंग मोसन इधर उधर ऐसे ऐसे करके और यहां से हम लोग फिर क्या बाहर करेंगे यहां से हम लोग क्या देंगे वाटर के वाटर यह ऐसे करके जो है यहां से जो है वह वाटर इससे पानी यह देखे जो है वह पास होगा ठीक है वाटर यह क्या है आपका वाटर यह तो जो भी रहेगा ठीक है हम क्या बोले और ज जाहिर से बात है और जो भारी है वो नीचे ही बाइठा रहेगा इंपर जो इक्जांपल दिया भी ले लिए और उससे फिर क्या हो जाएगा वह बहुत ज्यादा यह नहीं रहता है ठीक है उपर वाला सही थेक है अब जो सकेंड जो है ठीक है मैगनेटिक सेपरेशन इसको तो इस फ्रिंजिपल पर काम करता है किस प्रिंजिपल पर काम करता है तो डिफरेंश इन डिफरेंश इन magnetic properties दिकाई ओर यदि ओर जो है उसमें magnetic property है जैसे iron का हो गया ठीक है जैसे क्या हो गया iron का तो उसमें जहिजी बात में प्रोपर्टी आप क्या मिलेगा रहता है आइरन का ओर ठीक है तो वैसा difference in magnetic प्रोपर्टी और एंड गैंग गैंग पार्टिकल तो एक याने कि गैंग पार्टिकल जो रहेगा उसमें नहीं होना चाहिए और में मैंने प्रोपर्टी होना चाहिए ठीक है वन आफ दा और और गैंग इस और गैंग ठीक है इस सो तो मैंने टिक प्रोपर्टी ठीक है समझ में आया यह मैंने टिक निचर तो करेगा ठीक है अब इस तरीके से प्रोपर्टी यहां पर आपको दिखेगा इस तरीके से तो यहां पर पूरा ऐसा नजर आएगा अब इस तरीके से चड़ा हुआ रहाता है पूरा का पूरा ऐसे अब यह क्या रहेगा एक तरह से मैगनेटिक वील है क्या है मैगनेटिक वील मैगनेटिक वील एक दोनों इलेक्ट्रो मैगनेटिक इंडेक्शन की एमाई एक है अब बैसिकली थोड़े दर के लिए इसको मैगनेटिक फॉम में ले आना ऐसा भी का सकते हैं और यह वाला जो है नॉन मैगनेटिक वील एक सकते हैं दोनों मैगनेटिक अब यहां पर बेसिकली क्या होगा कुछ नहीं यहां पर हम क्या करेंगे यह जो आपका रहेगा यहां से जो है जcom क्या डालेंगे के और और भी रहेगा और साती सात क्या रहेगा आपका जो भी इंप्यॉरिटी है वह भी रहे गा यह नीचे और अनके pregunta कि तो है कि निसमें और सात्याथ रहेगा ऑर साथिसाथ क्या रहेगा ठीक है कर describing ठीक है तो मैंने क्छूज़ गिरेगा पको भला कि इस में आके गिशुक दॐ ये कौन सा रहेगा नॉन मैइनेट्टिक पार्टिकल अब तना बार हो गिया और जो बच जाएगा उसको यहां पर यहांदे मैंगनेटिक पार्टिकल मैंगनेटिक पार्टिकल कि ठेक है यह क्या हो जाएगा मैंगनेटिक पार्टिकल तो बेसिकली यह हो जाएगा अब एक्जाम्पल के तोर पे समझें कि यह जो है SN02 इसमें जो है थास तोर पे जो SN02 जो है वह आपका क्या है नॉन नॉन मेगनेटिक मेगनेटिक पार्टिकल याद रहेगा न और यह क्या है बेसिकली इंप्यूरिटी एंप्यूरिटी ठीक है और बेसिकली इंप्यूरिटी जो है ठीक है उसमें पार्टिकल और इसमें क्या मिला हुआ रहे बैसिकलि यह किस तरीकर काम कर रहा है इंपूरिटी के तरह और जो फी वाला जो था आपका मैगनेटिक का आपका कॉन सा हो जाएगा तो फी आरन वाले जो और रहेंगे वह आरें वाले और में आपका अम बता दिए यहाँ सब्सक्राइब अगला जो है अपना वह है फोर्थ प्लोटेशन मेथड यह जो है यह लोग करेंगे ठीक है आज यहीं रोकते हैं जो है और आगे का प्रोसिस करेंगे लिखने में टाइम जा रहा है क्योंकि यह पूरा का पूरा क्या प्रोसिस करते हैं कल चालो ठीक किसी को अधिये ना है यह लोग क्या क्या थे तो उसी में से पढ़ाऊना फिर लिखने नोट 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 वाले से पढ़ाए तब तो खतम हो जाएगा ना समझा करके लिखना नहीं पड़ेगा क्योंकि यह देख रहाएंग बनाना इसमें एक एक चीज़ का बनाना जो है वो कारी टाइम चला जाता है ठीक है पड़ाएंग चला जाता है सालओ ठीक है कल से देखते हैं वही करेंगे दो दिन में खताम हो जाएगा इश्चे पड़ाते थे ना इसलोग कोई डाउट है किसी को इतना दूर में है नहीं सर नहीं झाल झाल